हे एवरीवन, आज मैं आपके लिए लाई हूँ सिंपल सी चने और Kathal की सब्ज़ी recipe. बहुत ही सिंपल है लेकिन खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। रोटी हो चावल हो, इसे banaaiye और enjoy कीजिए। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए मैं चने को यहाँ पर चार सीटी लगा दिया था। देखिए अच्छी तरह से गल चुका है। Kathal को काट कर पानी पर डाल दिया था। इसे छान कर गर्म पानी में इसे बॉईल कर लूँगी कम से कम दस मिनट के लिए। आप चाहें तो इसे दो सीटी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर अच्छी तरह से बॉईल हो चुका है Kathal, छान कर साइड पर रख लेंगे। कढ़ाई पर तेल डालना है। तेल गरम हो चुका है। Sarso डाल देती हूँ। Sukhi mirch, प्याज को डालकर प्याज को भुनाई कर लेंगे थोड़ी देर के लिए। यहाँ पर जिंजर गार्लिक का पेस्ट दो चम्मच डाल देती हूँ। ये सूट नहीं हो पाया था, इसे भुनाई कर लेंगे। टमाटर को भी डाल देते हैं। लो आंच पर टमाटर को भी मिक्स कर लेंगे। थोड़ी सी नमक डाल देती हूँ और यहाँ पर हल्दी और लाल मिर्ची पाउडर और Everest का sabji masala दो packet डाल देती हूँ। बहुत ही अच्छी लगती है ये Everest का sabji masala. इसे थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे अच्छी तरह से भुनाई कर लेंगे जब तक ये सारे मसाले टमाटर को अच्छी तरह से गला नहीं देता। तो लो आंच पर हम इसे मसाले को भूनते रहेंगे। तो देखिए कुछ समय बाद मसाला अच्छी तरह से भुनाई हो चुका है। Kathal और चने को डालकर मिक्स कर लेंगे। ढककर छोड़ देते हैं पाँच मिनट के लिए लो आंच पर। इस तरह से हम दो या तीन बार ढककर पका लेंगे जब तक हमारा सब्ज़ी ड्राई नहीं हो जाता। देखिए बहुत ही जल्दी बनती है एवरीवन, मुझे तो बहुत पसंद आती है ये सब्ज़ी। रोटी हो चावल हो बहुत ही पसंद आएगा। एक बार banaaiye मेरे अंदाज में। Bye everyone.